नमस्कार दोस्तों, इस Educational Channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको Average के जितने भी टाइप्स के प्रश्न आपके School Exams या फिर CompetitiveExams में पूछा जाता है उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आता है average of first n natural number. इसका फॉर्मूला होता है n plus one divided by two. For example question है what will be the average of numbers from one to fifty one. यहाँ हमारा टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितना है फिफ्टी वन। फिफ्टी वन को इस फॉर्मूला में पुट करेंगे यानी fifty one plus one by two, यानी कि जो हमारा रिक्वायर्ड Average होगा, रिक्वायर्ड Average जो होगा वो कितना हो जाएगा fifty one plus one divided by two, यानी कि फिफ्टी टू बाई टू यानी कि ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, नेक्स्ट है average of first n even numbers. इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन प्लस वन। क्वेश्चन है find out the average of two four six eight ten twelve and fourteen, यानी कि ये जो हमारा even numbers है इनका Average कैसे फाइंड करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा जितना भी हमारा even numbers होगा, टोटल हमारा even numbers कितना है one two three four five six seven, यानी कि रिक्वायर्ड Average जो होगा वो हो जाएगा टोटल नंबर टर्म्स कितना है सेवन है, यानी कि seven plus one is equal to eight, यानी कि इसका Average कितना होगा एट। नेक्स्ट है average of first n odd numbers. इसका जो फॉर्मूला होता है वो एन होता है, यानी कि जितना भी हमारा odd numbers दिया हुआ रहेगा वही हमारा क्या हो जाएगा Average हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन है calculate the average of one three five seven nine eleven thirteen fourteen thirteen fifteen and seventeen. तो इसका Average कितना हो जाएगा, तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स हमारा कितना है one two three four five six seven eight nine, यानी कि रिक्वायर्ड Average जो होगा, रिक्वायर्ड Average जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा one two three four five six seven eight nine, यानी कि नाइन हो जाएगा। इसके बाद आता है Average of कंजिक्यूटिव numbers और average of numbers in AP. तो इसका फॉर्मूला होता है first number plus last number divided by two. Question है what will be the average of three four five six seven, ठीक है fifty one fifty two fifty three, यानी कि जो हमारा कंजिक्यूटिव numbers रहेगा इसका Average कैसे निकलेगा। तो इसका फॉर्मूला होता है रिक्वायर्ड Average निकालने का, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म हमारा कितना है थ्री है और लास्ट टर्म कितना है फिफ्टी थ्री डिवाइडेड बाई टू, यानी कि फिफ्टी सिक्स बाई टू, तो इसका Average कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट। नेक्स्ट है find out the average of four seven ten thirteen, ठीक है लास्ट में हमारा कितना है ट्वेंटी एट थर्टी वन। ध्यान दीजिएगा ये जो हमारा गिवन सीरीज ये क्या है एपी है, एपी में दिया हुआ है, ठीक है, जिसमें कॉमन डिफरेंस हमारा कितना है थ्री है। तो इसका मतलब जो हमारा इसका Average जो निकलेगा, इसका Average निकालने का जो फॉर्मूला होता है, यानी कि रिक्वायर्ड Average जो होगा हमारा वो हो जाएगा फर्स्ट टर्म यानी four last term thirty one divided by two, यानी कि thirty five divided by two, तो यहाँ से हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव। यानी कि यदि कोई सीरीज यदि एपी में दिया हुआ है तो इसका Average निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है फर्स्ट टर्म, ठीक है, यहाँ पर first term plus last term divided by two. इसके बाद आता है average of one to n odd numbers. इसका फॉर्मूला होता है last odd number plus one divided by two. Next है average of one to n even numbers. इसका फॉर्मूला होता है last even number plus two divided by two, ठीक है। इन दोनों को हम लोग इस एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। क्वेश्चन है find the average of all the odd numbers and average of all the even numbers from one to forty five, यानी कि एक से पैंतालीस तक में जितना भी हमारा ऑड नंबर्स है उसका Average निकालना है और एक से पैंतालीस तक में जितना भी हमारा even numbers है उसका Average निकालना है। तो ध्यान दीजिएगा, average of all the odd numbers from one to forty five, इसका जो फॉर्मूला होता है last odd number plus one, तो लास्ट ऑड नंबर हमारा कितना है फोर्टी फाइव, यानी forty five plus one divided by two, यानी फोर्टी सिक्स बाई टू, यानी कि ट्वेंटी थ्री, ठीक है। और इसके बाद हमें फाइंड करना है average of all the even numbers from one to forty five, यानी कि एक से पैंतालीस तक में जितना भी हमारा even numbers है, ठीक है, उसका Average निकालना है। इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है last even number plus two divided by two. एक से पैंतालीस तक में लास्ट even number हमारा क्या है forty four plus two divided by two, यानी कि फोर्टी सिक्स बाई टू, यहाँ से हो जाएगा क्या ट्वेंटी थ्री, यानी कि एक से पैंतालीस तक में जितना भी हमारा even number है उसका Average कितना आएगा ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट है average of square of first n natural number. इसका फॉर्मूला होता है n plus one into two n plus one divided by six. Question है calculate the average of the squares of natural numbers from one to twenty five, यानी कि एक से पच्चीस तक में जब हम लोग इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है, यानी वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, इस तरह से जब हम लोग इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका Average कितना होगा। तो इसका फॉर्मूला होता है n plus one into two n plus one divided by six. तो एन हमारा कितना है ट्वेंटी फाइव है, क्योंकि वन से ट्वेंटी फाइव में हमारा टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितना है ट्वेंटी फाइव, यानी कि जो हमारा रिक्वायर्ड Average होगा, रिक्वायर्ड Average तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस वन, ठीक है, टू एन, यानी कि ट्वेंटी फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा fifty plus one divided by six, तो यहाँ से हो जाएगा twenty six into fifty one by six, तो यहाँ थर्टीन हो जाएगा, यहाँ थ्री, तो यहाँ से हो जाएगा वन हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ठीक है, यानी कि टू हंड्रेड ट्वेंटी वन। यानी कि जब हम लोग वन से ट्वेंटी फाइव में इसका जब हम लोग सबका स्क्वायर करेंगे तो इसका Average कितना आएगा, टू ट्वेंटी वन। नेक्स्ट है average of cubes of first n natural number. तो इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one का square divided by four. Question है calculate the average of the cubes of first nine natural number. ठीक है, नाइन पहला जो नाइन नेचुरल नंबर है इसका Average हमें फाइंड करना है। तो इसका Average हो जाएगा रिक्वायर्ड Average, तो यहाँ से हो जाएगा nine into nine plus one का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, यानी कि नाइन इंटू टेन का स्क्वायर यानी कि हंड्रेड बाई फोर, कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से हो जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। इसके बाद आता है average of first n multiples of any numbers. तो इसका फॉर्मूला होता है number into n plus one divided by two. Example है what will be the average of first nine multiple of five. ठीक है, तो यहाँ पर हमारा कितना है, नंबर कितना है, फाइव है, और मल्टीपल कितना है, नाइन का मल्टीपल है, यानी कि एन के जगह हमारा क्या होगा, नाइन। तो हमारा रिक्वायर्ड Average जो होगा, रिक्वायर्ड Average जो हो जाएगा वो हो जाएगा five into nine plus one divided by two, तो यहाँ से हो जाएगा five into ten by two, तो यहाँ से हो जाएगा फाइव यानी कि ट्वेंटी फाइव।